इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Droxyl Clav 500 Tablet दो दवाओं से मिलकर बना है। यह अनेक प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन के इलाज के लिए दिया जाता है। यह सूक्ष्मजीवों के विकास और उन्हें फैलने से रोकने के लिए संक्रमण के खिलाफ लड़ता है। Droxyl Clav 500 Tablet को डॉक्टर की पर्ची के अनुसार लिए जाने की सलाह दी जाती है। इसे खाने के साथ या बिना खाए लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर प्रभाव सुनिश्चित करने के लिए इसे एक निश्चित समय पर लिया जाना चाहिए। बताए गए Dose से अधिक न लें क्योंकि ऐसा करने से आपके शरीर पर नुकसानदायक असर हो सकता है। अगर आप एक खुराक लेना भूल जाते हैं तो याद आने पर इसे तुरंत लें। अगर आप बेहतर महसूस कर रहे हैं तो भी इलाज का कोर्स पूरा किया जाना चाहिए। इलाज को अचानक से बंद करना दवा की क्षमता पर असर डाल सकता है। Some common side effects of this medicine are nausea, vomiting, diarrhea, indigestion, etc. अगर इनमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट बढ़ जाते हैं तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। अगर आपको किसी एलर्जिक रिएक्शन यानी कि चकत्ते, खुजली, सूजन, सांस फूलना आदि का अनुभव होता है तो आपको तुरंत चिकित्सकीय मदद लेनी चाहिए। इस दवा को लेने से पहले अगर आप किसी भी स्वास्थ्य समस्या के लिए कोई दवा ले रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। शराब पीने से बचें क्योंकि इस दवा से अत्यधिक बेहोशी हो सकती है। आमतौर पर यह आपकी गाड़ी चलाने की क्षमता को प्रभावित नहीं करता है, लेकिन यदि आपको नींद आ रही है या चक्कर आ रहे हैं तो आपको ड्राइव नहीं करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।